साथियों नमस्कार। ये देखिए, ये जो पौधा दिखाई दे रहा है, ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, इसको पशु खा रहे हैं और खाने के बाद पशु तड़प तड़प के मर जाते हैं। बहुत ही बुरी तरीके से मृत्यु होती है। देखिए इसको हम दिखा रहे हैं, कांटे भी होते हैं, हम आपको प्रैक्टिकली दिखा रहे हैं पशु इसको खाने से किस तरह की हालत हो जाती है। ये देखिए हम आपको दिखाते हैं पशु कैसे हो जाते हैं। इसको पशु खा लेते हैं तो ये देखिए इसकी चमड़ी पूरी निकल जाती है, पूरे शरीर की चमड़ी धीरे धीरे करके निकलने लगती है और ये देखिए धीरे धीरे पस पड़ जाता है, कीड़े पड़ जाते हैं। एक पशु तो हम ये आपको दिखा रहे हैं, दूसरा पशु हम आपको एक और दिखा रहे हैं जिसको कि खाने से इस तरह की कंडीशन होती है और हमने एक पशु को ठीक किया है, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। पहले आप, आप इस पशु को देख लीजिए, इस तरीके से चमड़ी निकलती है, पशु बैठ जाता है, पूरे शरीर में से चमड़ी निकल जाती है, बहुत ही गंभीर समस्या होती है और पशु की धीरे धीरे फिर मृत्यु हो जाती है। तो हम एक पशु और दिखा रहे हैं जिसको कि हमने इस बीमारी से ठीक किया है, उसके शरीर पे भी ऐसे निशान हो गए थे, तो हम आपको वो भी वीडियो दिखा देते हैं। देखिए, ये देखिए इस गाय के शरीर पे आप निशान देखिए, बिल्कुल पूरी तरीके से पूरे शरीर पे आप देखिए इसके, ये देखिए इस तरीके के निशान हो रहे हैं। इसको हमने ठीक किया है, ट्रीटमेंट किया है, क्या ट्रीटमेंट किया है और कैसे ठीक किया है वो भी आपको बताएंगे। ये देखिए पूरा शरीर इसका भी ऐसा हो गया था, इसके कान देखिए पूरी तरीके से गिर गए थे, पूरे शरीर पे से चमड़ी निकल गई थी। ये देखिए ऐसी हालत हो गई थी इस झाड़ी को खाने से और इस पौधे को खाने से पशु की ये हालत हो जाती है। यदि आप सही ट्रीटमेंट नहीं करवाते हैं तो पशु तड़प तड़प के मर जाते हैं, आपके सामने पशु मरेंगे और आप देखते रह जाएंगे। ये देखिए पशु मालिक भी दिखा रहा है, इस तरीके से इसकी ऐसी हालत हो जाती है। हमने इसका ट्रीटमेंट किया था और इस गाय को बचा लिया गया है। ये देखिए ऐसी हालत इस बीमारी में हो जाती है। ये देखिए पशु मालिक हमें दिखा रहा है कि इस झाड़ी को खाने से पशुओं की ये हालत हो गई थी और उसको हमने ठीक किया है। उसके बाद पशु मालिक हमें दिखा रहा है कि देखिए आपके ट्रीटमेंट से ये गौ पूरी तरीके से ठीक हो गए, निशान ठीक हो गए, पशु पूरा रिकवर हो गया और बहुत आराम मिल गया। तो साथियों हमने इसमें क्या ट्रीटमेंट किया है और कौन सी झाड़ी है वो भी हम आपको दिखा देते हैं, कौन सा पौधा है जिसको कि खाने से पशुओं में यह गंभीर हालत हो रही है, हम आपको पूरा डिटेल से बताने वाले हैं। तो आप इस video में अंत तक बने रहिए। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम आपके लिए प्रैक्टिकली वीडियो लाते रहते हैं। तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में लाइक एंड शेयर करें। सबसे पहले हम आपको झाड़ी दिखा देते हैं, कैसी झाड़ी होती है, कैसे फूल रहते हैं। ये देखिए इसको हमारे इधर इसको रोकड़ी बोलते हैं, जिसको कि सफ़ेद गेंदा भी बोल सकते हैं। ये देखिए इसके ऐसे फूल रहते हैं, ऐसे पत्ते रहते हैं और हम आपको दिखा रहे हैं इस तरीके के कांटे रहते हैं जो कि पशुओं के अंदर चले जाते हैं और पशु फिर पागुर करने की कोशिश करता है तो पागुर में यह नहीं आ पाती है और पशुओं की हालत गंभीर हो जाती है। धीरे धीरे उसका शरीर फट जाता है, घाव बन जाते हैं, पूरे शरीर की चमड़ी निकल जाती है, पानी निकलने लगता है, सड़ जाता है पशु। ये देखिए इस झाड़ी को खाने से पशुओं में बहुत ही गंभीर लक्षण देखने को मिलता है और बहुत सारे पशुओं की मृत्यु होती है। हमने आपको प्रैक्टिकली वीडियो दिखाया है और ये देखिए ऐसी गंभीर झाड़ी है। ये देखिए सफ़ेद गेंदा भी बोल सकते हैं इसको, हमारे इधर इसको रोकड़ी बोलते हैं। ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, पूरी तरीके से साफ दिखा रहे हैं। आपको भी जहीं जहाँ पर ये मिले आप पशुओं को इसको खाने ना दे। यदि पशु खा जाएगा तो पशु धीरे धीरे करके तड़प तड़प के मरेगा। आप पशुओं को यह खाने ना दे। यदि आपको कहीं दिख जाए जहाँ पर आपके पशु चरने जाते हैं तो इसको काट के फेंक दे, वरना आपके पशुओं में भी यह गंभीर समस्या हो सकती है, आपके पशुओं की भी मृत्यु हो सकती है। तो आप इस पेड़ को देखिए, इसमें इस तरीके के फल भी लगते हैं छोटे-छोटे। ये देखिए इस पेड़ को आप पूरी तरीके से देखिए, इस झाड़ी को भी आप देख लीजिए, जिससे कि आपके पशुओं की मृत्यु ना हो और आप खाने ना दे। यदि आपको ये कहीं मिल जाती है तो आपका विशेष ध्यान रखें कि पशुओं को बिल्कुल भी नहीं खाने देना है। ये देखिए इस तरीके के फूल होते हैं, हमने आपको इस तरीके से दिखा दिया है, तो आप इसका विशेष ध्यान रखें। और यदि पशु इस झाड़ी को खा जाए तो हमें क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, तो हम ट्रीटमेंट भी जान लेते हैं। तो साथियों हम ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। जब भी आपको ऐसे केस देखने को मिले या पशु ऐसी झाड़ी खा जाए तो सर्वप्रथम हमें उस पशुओं को इंजेक्शन आइवरमेक्टिन लगाना है। देखिए आइवरमेक्टिन जो इंजेक्शन आता है यह बॉडी वेट के हिसाब से लगता है, एक एम एल पचास के जी बॉडी वेट के हिसाब से लगता है। तो हमें सबसे पहले आइवरमेक्टिन इंजेक्शन लगाना है। इसके बाद यह पशु खा जाते हैं तो पशुओं को शरीर में दर्द रहता है, छाले हो जाते हैं, फट जाते हैं। तो दर्द और सूजन उतारने के लिए आप इसमें मेलोक्सिकाम पैरासीटामोल का जो इंजेक्शन आता है, मेलोनेक्स प्लस या जो भी आपको मिल जाता है इथिकल, हम उसका प्रयोग करेंगे। पंद्रह एम एल हम वो बड़े पशुओं में लगाएंगे और छोटे पशुओं में डोज कम ज़्यादा हो सकती है। इसके बाद अगला इंजेक्शन हम इसमें उपयोग करेंगे इंड्रोफ्लाक्सोसिन एंटीबायोटिक के रूप में। तो आप एंटीबायोटिक में जो भी आपके पास समय से उपलब्ध हो उस इंजेक्शन का आप प्रयोग कर सकते हैं। हम इसमें घाव को सुखाने के लिए वो एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे। इसके साथ में हम इंजेक्शन एविल लगाएंगे। एविल हम बड़े पशुओं में 10 एम एल प्रयोग करेंगे क्योंकि एंटी एलर्जिक होता है, इसमें पशुओं को एलर्जी हो जाती है, तो आप एविल इंजेक्शन का प्रयोग 10 एम एल करें। इसके साथ में हम अगला इंजेक्शन डेक्सामेथासोन उपयोग करेंगे। डेक्सामेथासोन हम बड़े पशुओं में 10 एम एल प्रयोग करेंगे क्योंकि कोर्टिसन इंजेक्शन होता है, इसका प्रयोग हम एक बार करेंगे, एक बार इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे। इसके साथ में जो आइवरमेक्टिन इंजेक्शन रहता है 8 दिन बाद फिर हम दोहराएंगे और इसके साथ में हम पशुओं को बोलस खिलाएंगे। बोलस के रूप में हम ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो बोलस आती है वो दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम के हिसाब से लगातार दस दिन तक देंगे। एंटीबायोटिक बोलस हम लगातार देंगे, इससे घाव भी ठीक हो जाएगा और पशु बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा, सूजन भी कम हो जाएगी। तो हम एंटीबायोटिक का प्रयोग दस दिन करेंगे। इसके साथ में हम कैप्सूल आते हैं, एन बायोफ्लेम एन बायोफ्लेम जो कैप्सूल आते हैं, इनका प्रयोग हम दो सुबह और दो शाम के हिसाब से लगातार पंद्रह दिन तक चलाएंगे। इसके साथ में हम जो छाछ आती है, छाछ पशुओं को 100 ग्राम सुबह और 100 ग्राम शाम के हिसाब से छोटे पशुओं में हम प्रयोग करेंगे। वो जो तीन साल के पशु है और बड़े पशुओं में हम 200 सौ एम एल सुबह और 200 एम एल शाम के हिसाब से लगातार चार से पाँच दिन तक पिलाएंगे। यदि आप छाछ पिला देते हैं तो पशुओं में बहुत जल्दी आराम मिलता है। यह ट्रीटमेंट हमें करना है। यदि आप ये ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो आप ऐसे पशुओं को बहुत जल्दी ठीक कर लेंगे। ऐसे पशु रिकवर हो जाते हैं जो पशु हम स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं दे रहा है। ये देखिए गाय इस तरीके से इसके शरीर पे पूरी चमड़ी निकल गई थी, पूरा शरीर खराब हो चुका था। हमने इसका ट्रीटमेंट किया था और यही ट्रीटमेंट किया था। ये देखिए इस ट्रीटमेंट के द्वारा यह पशु पूरी तरीके से रिकवर हो गया है और आपके सामने है, बिल्कुल प्रैक्टिकली वीडियो है, पशु मालिक आपके सामने है, वो भी दिखा रहा है। तो आप ऐसे केस का सही से ट्रीटमेंट करें, वरना ऐसे केस को ठीक कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि पशु यदि इस झाड़ी को खा जाता है, इस पौधे को खा जाता है, तो फिर वहाँ से पशु को बचा पाना बहुत ही मुश्किल रहता है। तो साथियों, आप इस बात का विशेष ध्यान रखें और ऐसे केस को बचाया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। हमें फील्ड में बहुत सारे ऐसे केस देखने को मिलते हैं और हमने उनको ठीक किया है। तो आप भी ये ट्रीटमेंट करके देखिए, आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।